राहुल गांधी को उनकी लोकसभा की सदस्यता बहाल होने के बाद संसद की रक्षा पर बनी स्थायी समिति के लिए नॉमिनेट किया गया है। लोकसभा सचिवालय की तरफ से ही बताया गया कि कांग्रेस सांसद अमर सिंह को भी समिति में नॉमिनेट किया गया और मार्च में अयोग्य ठहराए जाने से पहले राहुल गांधी इस संसदीय पैनल का हिस्सा थे और उनकी सदस्यता जब 7 अगस्त को बहाल हो गई तब एक बार फिर से उनको नॉमिनेट कर दिया गया है। आज वो लद्दाख के लिए रवाना हो गए और लद्दाख के लिए जब वो जा रहे थे, यानी एयरपोर्ट पर जब जा रहे थे, तब उनसे मीडिया ने सामने माइक लगा करके सवाल पूछा। सवाल हुआ पंडित नेहरू को लेकर के। आपको मालूम है कल nehru memorial म्यूजियम जो है उसका नाम ऑफिशियली बदल करके अब प्राइम मिनिस्टर्स म्यूजियम कर दिया गया है। तो इस पर राहुल गांधी की टिप्पणी मांगी गई थी, सुनिए।
पहचान उनके कर्म है, उनका नाम नहीं। नेहरू जी की पहचान उनके कर्म है, उनका नाम नहीं।
अब हमारे साथ बिल्कुल आप समझिए, कभी-कभी होता है ना कि जिस कि मुद्दे पर मेहमान मिल जाए उस जुड़ा हुआ, तो आप प्रोफेसर साहब यहाँ बैठे हुए हैं, जो प्राइम मिनिस्टर्स मेमोरियल है, जो प्रधानमंत्री संग्रहालय है, उसमें आपका भी काफी अच्छा योगदान है। राहुल गांधी कह रहे हैं कि नेहरू जी नाम बदलने कोई बात नहीं, संग्रहालय नेहरू जी, नेहरू जी का मकान का उनका संग्रहालय ले लिया, कोई बात नहीं, काम दिखता है।
देखिए देखिए कल नृपेंद्र मिश्रा जी ने भी कहा था, कल कहा था और उनका स्टेटमेंट अखबारों में भी आया है। और चूंकि मैं इसकी एक एपेक्स कमेटी थी कंटेंट के रिव्यू की, तो मैं उससे जुड़ा रहा हूँ। हर एक स्क्रीन को मैंने देखा है, हर एक, मैं आपको इस देश की जनता को दावे के साथ ये कह सकता हूँ कि जो नेहरू जी का म्यूजियम था उसको पहले से बेहतर किया गया है। साथ में हुआ कि इस देश को प्रधानमंत्रियों की दृष्टि से देखा जाए, what as a nation we have achieved through the prime ministers, तो जितनी भी प्राइम मिनिस्टर्स थे, पंडित नेहरू से लेकर के लाल बहादुर शास्त्री हों, चौधरी चरण सिंह हों, देवगौड़ा जी हों, इंद्र कुमार गुजराल हों, सबके समय भारत ने कुछ न कुछ तो किया है और किसी के प्रति कोई बायस नहीं रखा गया है। मैं ये दावे के साथ कहता हूं।
नहीं प्रोफेसर साहब देखिए, कांग्रेस कांग्रेस पार्टी का जो कहना, एक, एक सर, एक, एक सेकंड,
और मैं सभी, मैं आपको एक और बात बता रहा हूं, मैं मैं एक चीज कर रहा हूं, मैं मैं सारे पत्रकारों को अपनी तरफ से आमंत्रित करता हूं कि वो आएं और एक बार देखें, फिर इस देश को झलक मिलेगी कि किस प्रकार की चीजें की गई हैं।
हाँ, एक बस बस एक चीज जो आपने कहा ना कि वहां सबको जगह दी गई है, ठीक, कांग्रेस पार्टी की जो, जो मानती है और जो अभी राहुल गांधी कह रहे थे, नेहरू की तुलना किसी से नहीं हो सकती। वो आपके प्रथम प्रधानमंत्री हैं, सबसे ज्यादा समय तक रहने वाले प्रधानमंत्री हैं।
हाँ। हाँ।
जो काम उन्होंने किया और जो चुनौतियां उनके सामने थी उसकी तुलना किसी और काल के साथ नहीं की जा सकती, ना किसी और के काम के साथ की जा सकती।
ये बहुत अच्छी बात है, उस म्यूजियम को देख लेना चाहिए। जब नेहरू की बात आएगी तो यह भी आएगी कि हमने कितनी बड़ी सीमाएं पाकिस्तान को के हाथों गवा दिया। यह भी बात आएगी।
तो ये नहीं था ना पहले वाले म्यूजियम में जब आप बता रहे हैं ये ये बातें, यही तो बात, यही तो दिक्कत है।
क्या देखिए, देखिए आपको आपकी अच्छाइयां भी देखनी पड़ेंगी और आपकी कमियां भी आपको जाननी पड़ेगी। एक तरफा नहीं हो सकता। म्यूजियम आपके इतिहास का विमर्श आपके सामने प्रस्तुत करता है। हमारी क्या कमियां रही हैं, क्या अच्छाइयां रही हैं, वो सारी चीजें हैं।
हम्म।
कोई दुनिया आकर के देखना शुरू करे, भारत का विद्यार्थी जाकर के देखे और म्यूजियम में देखे, चार घंटा व्यतीत करे, तो उस आजाद भारत की पूरी तस्वीर उसके सामने आकर के खड़ी हो जाएगी।
ठीक है, ठीक है, नहीं
तो ये कहना कि नेहरू की विरासत को छीनने का प्रयास है, मुझे लगता है बिल्कुल गलत बात है।
नहीं नहीं, सवाल के बाद पहले जो नेहरू म्यूजियम था वहां पंडित नेहरू से जुड़ी हुई सारी वस्तुएं रखी हुई थी। उसका मकसद एक था कि वहां पर लोग जाएं और पंडित नेहरू के बारे में जानें, पंडित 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 नेहरू की विरासत को समझें उन, और उनको एक प्रेरणा स्रोत माने। यह उस जगह का उद्देश्य था। अब आपने उसमें क्या जोड़ दिया?
देखिए, मैं इसमें मैं मैं हाँ।
एक सर, एक सर, आपने उसमें यह भी जोड़ दिया कि भाई पाकिस्तान हमारे हाथ से कैसे गया था, इसके लिए इसमें नेहरू जी की क्या भूमिका थी, चीन के साथ लड़ाई में नेहरू जी की क्या भूमिका थी, तो वो पर्पज नहीं था पहले उसका।
नहीं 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 ऐसा नहीं है, ये नहीं जोड़ा गया है, ये नहीं जोड़ा गया है, ये सिर्फ इतना बताया गया है कि भाई आप सिर्फ अभी तक पंडित नेहरू को देखते थे, बाकी प्रधानमंत्रियों की भी बहुत बड़ा इस देश में योगदान रहा है, उनको भी देखिए।
हम्म हम्म ठीक है सर, आपने नेहरू जी की कमियां भी दिखाई ना उसमें, इतनी बात हम कह रहे हैं, कांग्रेस कह रही नहीं कर सकते आप।
देखिए मैं देखिए
देखिए देखिए <clears throat> मुझे लगता है कि जो उन्होंने कहा मैं उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करती हूँ कि जितने भी प्रधानमंत्री हैं उनकी खामियां भी रही और उनकी सक्सेसेस भी रही। हम ये समझे कि भारत में एक ही प्रधानमंत्री है, पहला प्रधानमंत्री कांग्रेस का, जिनके नाम पे इतना बड़ा मेमोरियल म्यूजियम बना, लाइब्रेरी कहिए, उन्हीं का सारा योगदान है इस देश में, वो गलत होगा।
बिल्कुल
मुझे नहीं लगता है कि कोई भी, जितने भी प्रधानमंत्री वहाँ शोकेस हो रहे, अब प्राइम मिनिस्टर्स मेमोरियल लाइब्रेरी या म्यूजियम कहे, वो कोई भी प्रधानमंत्री की खामियां वहाँ मुझे नहीं लगता है कि शोकेस हो रही है।
जी,
कोई नहीं खामी है।
वहाँ पे हर प्रधानमंत्री की का जो योगदान है भारत को बनाने में, भारत को इस पोजीशन में लाने के आज हम
ठीक है
मैं
पांचवी बड़ी
सर, समय मेरे पास नहीं है।
मैं मैं बस एक सेकंड,
आर्थिक व्यवस्था है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
जैसे मान लिया जाए कि इमरजेंसी लगी थी तो अब इमरजेंसी को तो बताना ही पड़ेगा ना।
हाँ हाँ, ये तो देख के आया ना, क्या नेहरू नेहरू जी नेहरू, नेहरू जी की कमियां बताई हैं कि नहीं बताई इसमें?
नहीं नहीं, मेरे को मैं
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं बताई है।
नहीं है ऐसा कुछ।
नेहरू जी अकेले प्रधानमंत्रियों में अकेले हैं जिनका सब कुछ जस का तस है और उसके बाद आधुनिक तकनीक से बेहतर और चीजें जोड़ी गई हैं।
बिल्कुल।
ठीक है,
लेकिन एक बात मैं कह दूं, ये हजारों वर्षों का राष्ट्र है, किसी एक जवाहरलाल नेहरू पर शुरू और खत्म नहीं हो सकता है या
ठीक है।
बिल्कुल।
किसी व्यक्ति पर नहीं खत्म हो सकता।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।